पंद्रह साल हो गए हमारी शादी को, और पंद्रह साल में कभी पंद्रह मिनट भी लेट हुए हो घर आकर दारू चढ़ाने में?
हैं?
लेकिन अब मन नहीं है हमारा, इसलिए कह रहे हैं मैडम, ये हमारे पति हो ही नहीं सकते। ये कोई बहरूपिया है जो हमारे पति का रूप लेकर हमारे ही घर में घुसकर बैठा हुआ है। मैडम, हमको इससे बचा लीजिए और हमारे असली पति का पता लगाइए, कहाँ है वो?
अब हम एक मिनट आते हैं।
हाँ sir, yeah yeah thank you, I will get back to it right away. Ji sir, जय हिंद। जी कहिए।
बाहर बुलबुल की वाइफ आई है।
पल्लवी फिर से?
जी हाँ, और इस बार तो बहुत बड़ा बवाल लेकर आई। ऐसा बिना सर पैर का बकैती कर रही है कि हमारे सर के ऊपर से जा रहा है। वो वो सब छोड़िए, लेकिन आप काहे परेशान लग रही हैं? अभी आप डी एस पी सर से बात कर रही थी ना?
हाँ, डी एस पी सर से ही बात कर रहे थे और थोड़ी सी परेशानी की बात भी है। इंटेलिजेंस की पक्की रिपोर्ट है कि हमारे शहर में एक टेररिस्ट घुस आया है, अपना रंग रूप बदल के, अपना हुलिया बदल के, और यहाँ के लोगों में मिक्सअप हो गया है। एक बहुत बड़ी टेररिस्ट एक्टिविटी प्लान कर रहा है। तो इन्होंने हमें वार्न किया है इस अनजान टेररिस्ट के अगेंस्ट।
maddam sir, अगर हम कहें जिस अनजान टेररिस्ट का आप बात कर रही हैं उसका संदेशा लेके बाहर बुलबुल की वाइफ आई है तो
मतलब?
मतलब ये है कि अभी तक तो हमें ये पूरा बात बकैती लग रहा था, लेकिन आपका बात सुनने के बाद हमें ये बात बिल्कुल बकैती नहीं लग रहा है।
हम नहीं समझ रहे हैं।
बात ये है maddam sir कि बुलबुल की वाइफ कह रही है कि घर में जो इंसान उनके साथ रह रहा है वो उनका पति Bulbul Pandey नहीं है, बल्कि कोई बहरूपिया है जो उनकी शक्ल का फायदा उठाकर उनसे धोखा कर रहा है। अब पत्नी है, जाहिर सी बात है, फिक्रमंद है, इसलिए यहाँ पे कंप्लेन लेकर आई है। बहुत दूर का कौड़ी है maddam sir, लेकिन हो सकता है कि जिस अनजान टेररिस्ट का बात आप कर रही हैं वही बहरूपिया हो जो उनके घर में उनके साथ है।
हाँ, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। Anything is possible Karishma Singh.
Ji
In fact हमें लगता है कि आप इस बारे में और थोड़ा गहराई से पता कीजिए, इन्वेस्टिगेट कीजिए। अगर कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो हमें बताइए। हाँ?
जी जी maddam sir,
और हाँ, और एक चीज़, मीरा से कहिए कि ये जो अनजान टेररिस्ट है इसके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको दे सकती है दे दे, आपको आगे के इन्वेस्टिगेशन में मदद मिल जाएगी।
जी maddam sir. अब आप इतना भरोसा करके इतनी उम्मीद से हमारे यहाँ आई हैं तो हम आपको निराश होकर कैसे भेज सकते हैं? हम करेंगे आपका मदद, पता लगाएंगे कि जो बहरूपिया आपके घर में आपके साथ रह रहा है वो वास्तव में Bulbul Pandey जी है या नहीं है। अगर नहीं है तो इस पे कार्रवाई होगी। आ, आज से आपका सुरक्षा का जिम्मा हमारा है। आपके घर के बाहर चौबीस घंटे हम खुद वहां मौजूद रहेंगे, लेकिन घर के अंदर क्या हो रहा है उस बहरूपे पे नजर आपको रखनी होगी।
हम अरे नहीं नहीं मैडम, ये क्या कह रही हैं? उस बहरूपिया को अगर पता लग गया ना कि हम उस पर शक कर रहे हैं तो वो हमारा चिकन टिक्का बना के खा जाएगा।
अरे क्या बात कर रही है पल्लवी जी, आप जैसी दबंग निडर इतनी बहादुर महिला किसी से कैसे डर सकती है? अरे आपके आगे तो Bulbul Pandey जैसा टोप मतलब दबंग इंसान भी एकदम थर-थर जाता है आपके आगे, आप कैसे डर सकती हैं?
थर थर तो हर मर्द कांपता है अपनी पत्नी के आगे। कुछ खुल्लम खुल्ला कांपते हैं और कुछ है जो दब दबा के।
या या
हम्म, इसको ज्यादा एक्सपीरियंस है, जबकि इसका शादी भी नहीं हुआ है। या या रे
साहित्य पढ़ता हूं मैं।
चुप।
लेकिन ये जो है ये कांपने वाला नहीं है मैडम, ये हमको सीधा ऊपर पहुंचाएगा। इसलिए कहते हैं मैडम, हम नहीं रहने वाले इस अजनबी के साथ एक ही छत के नीचे। और ऐसा हुआ ना तो हम अपने मायके चले जाएंगे, अपनी अम्मा के घर।
देखिए देखिए हमारी बात सुनिए, एक मिनट हमारा बात सुनिए। देखिए अगर आप ऐसा करेंगी ना तो बहुत बड़ा दिक्कत हो जाएगा, नहीं मतलब शक हो जाएगा उस बहरूपे को, और अगर ऐसा हो गया तो आपके असली पति Bulbul Pandey जी को खतरा हो सकता है, जान का खतरा। इसलिए जब तक हम सब चीजें पता नहीं लगा लेते, सच का पता नहीं चल जाता, तब तक आपको एकदम सामान्य रहना, जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। उनको बिल्कुल शक नहीं होना चाहिए कि हमने उन पर नजर रखा हुआ है चौबीस घंटे। आप समझिए बात को।
हाँ, लेकिन हम एक साथ एक ही घर में नहीं रह सकते।
अच्छा ठीक है, हम किसी को भेजते हैं आपके घर में आपके साथ आपकी सुरक्षा के लिए।
किसको भेजेंगे?
लखनऊ समाचार। पति से परेशान पत्नी आधी रात में आधी कपड़ों के साथ अपने प्रियतम के साथ भाग गई।
दिखाओ तो कहाँ लिखा हुआ है।
मुझ पर भरोसा नहीं है तुम्हें?
इतना खराब दिन नहीं है तुम पर भरोसा करें हम।
ए बाप रे।
देखा उजड़े चमन है कितना घटिया है। अरे दुनिया में इतने घटिया आदमी देखा, लेकिन तेरे जैसा घटिया आदमी मैंने जिंदगी में नहीं देखा है।
नहीं नहीं बदनाम भाई, तुम्हें गलतफहमी हो रही है। डिम्पल मिशन के लिए जा रही है ना, तो मैं उनको शक्ति दे रहा हूँ, हिम्मत दे रहा हूँ, धैर्य दे रहा हूँ।
ए, चल चल लोथल पे।
बिखर गया। देख रहे हो चीता भाई, ये बिल्ला हमेशा हमारे पीछे मधुमक्खी की तरह लगा रहता है, ये पड़ा रहता है रे। हैं माँ कसम ने मैडम देखिए इसको
आई आई जी, तो ये है इकबाल, ये आपके घर पर मेड बनकर रहेगी।
ये ये नाजुक सी कमसीन सी लड़की, और लड़की का नाम इकबाल।
जिसे आप नाजुक और कमसीन समझ रहे हैं वो अंदर से भरा हुआ मर्द है। ये लड़की नहीं है, लड़का है, बस लड़की का गेटअप लेके घूम रहे हैं।
देखिए मैडम, हम डाउट नहीं कर रहे हैं, हम तो सिर्फ फिक्र जता रहे हैं। आपको ऐसा नहीं लगता कि उस नकली Bulbul Pandey को अगर इसके बारे में पता चल गया तो इसको हमसे ज्यादा प्रोटेक्शन का जरूरत पड़ेगा?
नहीं नहीं नहीं, ये सिर्फ दिखने में ऐसा नाजुक सुंदर सा मर्द है, लेकिन ये असलियत में काफी मजबूत है। Don't worry, ये खुद को और आपको दोनों को प्रोटेक्ट कर लेगा।
जी बिल्कुल। और इकबाल, कुछ भी दिक्कत हो तुरंत कॉल करना, हमको करना, maddam sir को करना, चीते को करना।
हम ब्लॉक किए हैं इसको। हाँ हाँ हम कर लेंगे जिसको पहले लगेगा, लेकिन आप लोग फोन उठा लेना प्लीज।
हाँ हाँ, और तुमको समझा दिया हमने पहले से कि तुमको क्या करना है सब, ठीक है ना?
हाँ समझ गए हैं, बस रिस्क है, वो पहाड़ जैसा आदमी है, बहुत डर रहे हैं हम।
कटो।
हट जाओ।
चलो लड़की।
karishma singh, हमें किसी भी पॉसिबिलिटी को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। हो सकता है कोई वजह हो इनके पास Bulbul Pandey को टारगेट करने की, लेकिन हाँ प्लीज याद रखिए और इस बात का ध्यान रखिए कि मिसेस पांडे बहुत बड़े बड़े सीनियर्स को पर्सनल लेवल पर जानती हैं। Be careful.
Madam sir, पर अगर ये बुलबुल नकली है तो जानता नहीं होगा क्या कि बुलबुल की वाइफ जो है वो सौ मीटर दूर से ही चूहा सबको पहचान जाती है, फिर ये स्पाई कौन खेत का मूली है?
कौन है ये सुंदरी?
मुंह बंद कर लीजिए, मक्खी घुस जाएगा।
क्या कर रही हो इस गरीब खाने में?
अरे काहे अपनी मौत को दावत दे रहा है ठरकी आदमी। लो आ गए यमराज। हमारा मतलब है दीदी, दीदी आ गई।
आ गए।
पल्लवी जी, हम इन्हें आप समझ बैठे और इनसे बतिया लिए बोलो। <laughs>
वैसे ये डिम्पल है, अलका की जगह इसी को नए नए काम पर रखे हैं।
ना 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 ना, पाई लगने का कोनो जरूरत नहीं है, बस दिल लगना चाहिए। हमरा मतलब है कि दिल दिल लगा के काम करना है। हाँ हाँ, ये लो ये लो। कहा है कि आप घर की मालकिन है, अब जो चाहे कर सकती है, हैं? हाँ हाँ। <laughs> हम चेंज करके आते हैं जरा, हैं?
हाँ जी।
ठीक है?
हाँ जी।
ठीक है।
ए चेपू।
हाँ दीदी।
अपने जीजा के बारे में कुछ अलग सा फील हो रहा है क्या तुमको?
ए, अलग सा फील? अरे वैसे का वैसा ही है। आप ही काहे पूछ रही हैं?
वो इसलिए कि वो इसलिए कि तुमको अगर ऐसा लगे ना तो तुम आकर हमको बता देना। थोड़ा सा नजर रखना अपने जीजा पे। हाँ।
<laughs> दीदी हमारा काम क्या है, हम तो बेताल हैं बेताल, चौबीस घंटा आपके पति के सर पे सवार रहते हैं। ठीक है दीदी, हम चलते हैं।
हाँ
माथा पे रख ले हैं, चुपचाप जाके रखो कुर्सी पे।
रख दो इधर,
चलिए दीदी।
जीते रहो।
नौकर है।
उसे काहे नहीं बताने दिया? हाँ भाई है हमरा, उसको भी तो पता होना चाहिए कि उसके साथ जो बुलबुल बनकर घूम रहा है वो बहरूपिया है, उसके जान को भी तो खतरा है ना।
किसको बताना है किसको नहीं बताना है ये maddam sir तय करेंगी, बिना उनकी परमिशन किसी को नहीं बता सकते। ये उनको तय करने दीजिए, ठीक है?
हाँ तो क्या प्लान है तुम्हारी maddam sir का?
वही करना है जो maddam sir का प्लान है।
अच्छा वो
मीरा।
यस।
भाभी, डिम्पल भाभी, डिम्पल भाभी, आप ठीक हो ना भाभी? नहीं वो ठरकी भेड़िया Bulbul Pandey, उसके पास चौबीस घंटा थी ना डिम्पल भाभी।
तुम
डिम्पल भाभी आपकी इज्जत तो सही सलामत है ना?
उसने तो हमें देखा ही नहीं।
खुश नहीं हो रही हो, अफसोस कर रही हो भाभी? मतलब अगर ऐसा है तो वो Bulbul Pandey नहीं है। मतलब शिकारी के सामने शिकार है और शिकारी शिकार पर हमला ना करे ये हो ही नहीं सकता।
रे रे ए भाभी, ये का है?
हैं?
बदनाम जी का है।
इसको साथ में लेके घूम रही हैं आप?
ये बदनाम का है? तो बदनाम क्या पहने हैं?
सोच।
ऐसा तीन है।
अच्छा,
ये ऑफिसर Bulbul Pandey के ही फिंगरप्रिंट्स हैं और ये जो रुमाल पे बारीक सा मामूली सा खून है वो नाक छनकते वक्त निकल आता है और इसका ब्लड ग्रुप भी Bulbul Pandey के ब्लड ग्रुप से मैच होता है।
और डी एन ए रिपोर्ट क्या कहती है?
डी एन ए एनालिसिस एक समय लेने वाली प्रक्रिया है, उसके लिए मुझे वक्त चाहिए।
ठीक है।
वाह, बहुत बढ़िया। ये है तथाकथित एडवांस्ड मशीन, हाँ, जिनको डी एन ए के लिए समय चाहिए। भैया तुमसे तेज तो आजकल के वीडियो गेम्स है जो चौथी पांचवी कक्षा के बच्चे लेके घूम रहे हैं।
डी एन ए एग्जामिनेशन करने में आमतौर पर लोगों को पंद्रह दिन लग जाते हैं, मैं वही काम तीन घंटे में कर सकती हूँ। तो हाँ, लोग सही कहते हैं, मैं सुपर एडवांस्ड मशीन हूँ।
ठीक है मीरा, तुम अपना काम करो। चीता गाड़ी निकालो, पल्लवी से मिलने जाना है। और karishma singh आप आप मीरा को फॉलो अप करेंगी, जैसे ही डी एन ए रिपोर्ट आ जाती है आप हमें कांटेक्ट करेंगे। क्लियर?
जी maddam sir.
देखिए, हम नहीं चाहते थे कि आप बार बार थाने आए और Bulbul Pandey को आप पर शक हो, इसलिए हम यहाँ आए। अब मुद्दे पर आते हैं। हमें हमारी इन्वेस्टिगेशन के बाद ऐसा लग रहा है कि आपके साथ आपके घर में जो आदमी रह रहा है वो आपका हस्बैंड Bulbul Pandey ही है, कोई बहरूपिया नहीं।
देखिए मैडम, हम एक पत्नी हैं और पत्नी अपने पति को उसकी परछाई से भी पहचान लेती है। अब ये आदमी हमारा पति नहीं है, ये फील करने के लिए हमको कोनो सबूत या गवाह का जरूरत नहीं है। ये Bulbul Pandey को हम उसका गंध से पहचान सकते हैं।
सुगंध की दुर्गंध।
देखिए पल्लवी जी, उनके फिंगरप्रिंट्स भी मैच कर रहे हैं।
हाँ तो फर्जी फिंगरप्रिंट बनवाना कौन सा बड़ा काम है आज के जमाने में? हाँ, सिनेमा नहीं देखती क्या मैडम? देखा नहीं कैसे नकली फिंगरप्रिंट बनवा बनवा के लोगों की आंखों में धूल झोंकता है ससुर विलन।
हाँ ठीक है, लेकिन हमें उनके कैप में उनका बाल भी मिला है, उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
हाँ वो पहले का होगा, बाल तो उनके बचपन से ही झड़ रहे हैं, अब तक तो गंजे हो जाने चाहिए थे।
मैडम, उनके रुमाल पर खून का धब्बा मिला है, इस बारे में क्या कहिएगा आप?
अरे लेकिन वो तब बना होगा जब उनका जबरदस्ती अपहरण किया गया होगा। देखिए मैडम, हमारा विश्वास कीजिए, हम सही बोल रहे हैं। ये आदमी जो है हमारा पति नहीं है और एक पत्नी अपने पति को पहचानने में बिल्कुल भी गलती नहीं कर सकती। और ये बात हम केवल पत्नी होने के नाते नहीं कह रहे, बल्कि एक औरत का छठा इंद्री के गवाही की वजह से कह रहे हैं, जो बिल्कुल भी गलत नहीं होता।
देखिए पल्लवी जी,
मैडम, आपको वो गमला दिख रहा है? अब सोचिए, जो आदमी खिले हुए फूल से लेकर छिले हुए प्याज तक का फर्क नहीं बता सकता, वो घर में पालने के लिए एक पौधा लाया है, वो भी इतने बड़े गमले में। अब सोचिए, इनका और Bulbul Pandey का क्या तालमेल हुआ।
चेक करो। ए, एक मिनट। हाँ karishma singh कहिए।
जय हिंद maddam sir.
जय हिंद। हाँ
जी maddam sir, मीरा ने डी एन ए के बारे में बता दिया है। कैप में मिला बाल Bulbul Pandey का नहीं है।
क्या?
क्या हुआ maddam sir?
D N A report आ गई है। Bulbul Pandey के कैप में से जो बाल मिला है उसका डी एन ए मैच नहीं है।
देखा देखा मैडम देखा, हम कब से कहे जा रहे थे कि एक औरत का छठा इंद्री कभी रॉन्ग नहीं हो सकता। हम कह रहे थे कि ये जो आदमी है वो हमारा पति नहीं है।
पल्लवी जी,
जय हिंद सर।
जय हिंद। ये लोग यहाँ
वो ये
बारह खड़ी बाद में बोल लेना, पहले बताओ ये लोग यहाँ क्या कर रहे हैं?
चेपू के लिए एक ठो लड़की का रिश्ता आया है, तो उसके परिवार का जांच पड़ताल करने के लिए हमने इनको बुलाया है।
इनको?
हाँ
तो हम क्या वहां पुलिस स्टेशन में बैठ के बुट्टा छिलते हैं? हम भी तो पुलिस वाले हैं, हम भी आपका ये काम कर सकते थे।
हाँ, लेकिन शादी ब्याह का मामला है ना, हाँ, कोई एनकाउंटर थोड़े ना करना है।
एग्जैक्टली, और शादी के मामले में अगर लड़की वालों की तहकीकात अगर महिला कोई करे तो उनके लिए ज्यादा कंफर्टेबल होगा ना, इसलिए हम आए।
ये है एफ डी ए का रिपोर्ट और ये है एफ I R का कॉपी।
क्या बात है Bulbul Pandey, आप उल्टे हाथ का इस्तेमाल बहुत कर रहे हैं आज। जहां तक हमें याद है आप तो राइट हैंडेड है ना?
अरे हमारा दोनों हाथ जो है ना वो एकदम बराबर काम करता है। अब आज ही मान लीजिए कि ये हाथ को छुट्टी दे दिया है। चलते हैं हम।
देखा देखा ना मैडम, देखा ना?
हाँ हाँ हाँ, अब हमें आपकी बात पर पूरा यकीन है, हम अपना इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यू रखेंगे, don't worry, हम हैं आपके साथ।
जी अच्छा, आप लोग आप लोग बैठिए, हम आपके लिए चाय लेकर आते हैं।
हाँ प्लीज प्लीज, thank you. चीता।
हाँ maddam sir, हम इकबालुआ को बोलते हैं कि थोड़े दिन और डिम्पल बन के यहीं पे जमा रहे, पता होता करे कुछ।
Okay good. और karishma singh से कहिए कि वो मीरा के जरिए इस बात की इंफॉर्मेशन निकलवाए कि पिछले कुछ दिनों में Bulbul Pandey ने किन केसेस पर काम किया था या कर रहा है। हो सकता है कोई लिंक जुड़ा हुआ हो।
जी maddam sir.
हेलो, महिला पुलिस थाना जनपद लखनऊ।
बस रे चितकबरा भेड़िया, जो बोल रहे हैं ध्यान से सुन। करिश्मा मैडम कहाँ है, बात करवाओ।
Karishma madam D S P sir के ऑफिस गई है कुछ नए केसेस के अपडेट लेने।
अच्छा ठीक है, एक काम करो, तुम बिल्लू को समझाओ, उसे कहो कि वो मीरा से इंफॉर्मेशन निकलवाए, लेकिन उसे ठीक से समझाओ कि कैसे बात करना है, प्रॉपर तरीका क्या है, सब कुछ।
जी मैडम सर। सुन रे पोपला भालू, अब जो भी बोल रहे हैं एकदम कान खोल कर ध्यान से सुन, समझ रहा है?
मीरू, ए बाप रे, मीरू क्या ध्यान में मग्न? मीरू जी, मशीन सुंदरी सोती भी है क्या? अभी जगाते हैं। मीरू जी, हे बाप रे मीरू, ये क्या था? हाँ,
मैं सोती नहीं, मैं सो नहीं रही थी। मैं शहर के सारे सी C T V cameras check कर रही थी कि कहीं कोई अनयूजुअल एक्टिविटी, कोई अनहोनी घटना या कोई क्राइम ना हो रही हो।
वाह मीरा जी, मुझे और भी कुछ जानना था, बता सकती हो?
ठीक है, पूछिए जो पूछना है।
आ, एक मिनट, maddam sir ने मैसेज भेजा है। हाँ, तो मीरा जी पहला सवाल, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का मैच हो रहा है, उनमें से कौन जीतेगा बताइए?
मीरा, मीरा छोड़ो उसे, मीरा मीरा छोड़ो उसे। अम्मा क्या टोपा आदमी हो बे, तुमको शर्म वरम नहीं आता है क्या? बाहर औरतों से जलील होते रहते हो, यहाँ पे जो मशीन औरत है इससे भी तुम जलील हो रहे हो। तुम्हारी इज्जत का फजीहत करके रखा है इसने, थोड़ा तो शर्म करो।
Karishma madam, insult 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं केस पे ही काम कर रहा था, maddam sir के कहने पर ही काम कर रहा था। उन्होंने कहा था कि मीरा से जाकर पूछो कि बुलबुल आजकल कौन से केस पर काम कर रहा है, ताकि उसके बदले हुए बदलाव में हमें केस के लिए कुछ हिंट मिल जाए।
बिल्लू के कहने का ये मतलब है कि maddam sir ये पता लगाना चाहती है कि हाल फिलहाल में ऐसा कोई केस फाइल हुआ है जो Bulbul Pandey ने बतौर थाना प्रभारी फाइल किया हो।
ठीक है, मैं चेक करती हूँ। नहीं, हाल फिलहाल में एस एच ओ Bulbul Pandey ने कोई केस फाइल नहीं किया है।
अच्छा, तो उनके घर के आसपास का कोई सी सी टी वी फुटेज?
नहीं, Bulbul Pandey के घर के आसपास का सी सी टी वी फुटेज कोई अनयूजुअल एक्टिविटी नहीं दिखा रहा है।
तो कोई और कोई ऐसी बात जो तुम हमसे शेयर करना चाहती हो?
नो।
जय हिंद maddam sir.
जय हिंद। कहिए।
maddam sir, हमने मीरा से पता करवाया, खुद के स्तर पे भी पता किया है, लेकिन Bulbul Pandey के खिलाफ कुछ पता नहीं चल पाया है, कोई ऐसा केस फाइल नहीं हुआ है।
अच्छा, और कोई अनऑफिशियल एक्टिविटी?
maddam sir, जो खुद के थाना में बैठ के इतना कामचोर आदमी कुछ काम नहीं करता, वो कोई और एक्टिविटी कैसे करेगा?
ठीक है, फिर भी हम रिस्क नहीं ले सकते। पिछले कुछ दिनों में Bulbul Pandey ने जिस भी केस पर काम किया है उसके बारे में पता लगाइए।
maddam sir, इस मामले में पूरी जानकारी सिर्फ एक ही आदमी दे सकता है। सिर्फ एक ही आदमी है जिसे Bulbul Pandey का पूरा जन्म कुंडली पता है।
कौन?